इस कार्यक्रम के प्रसारण पुण्यार्जक हैं श्री आर पी जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पुत्र भरत जैन, श्रीमती सौम्या एवं पारस जैन।
जहां विचित्र विचित्र घटनाएं घटती हैं, अनहोनी घटनाएं घटती हैं, सोच नहीं सकते ऐसी घटनाएं घट जाती हैं। और जब हम वर्तमान को देख रहे हैं जहां भौतिकता की चकाचौंध चरम पर है, पराकाष्ठा पर है, ऐसे समय यदि कोई मिल जाए बड़ा दुर्लभ है। आचार्य भगवान हमेशा कहते हैं, शास्त्रों में वर्णन आता है, बोले पंचम काल में कुछ भी अच्छा नहीं मिलता है, पंचम काल में कुछ अच्छा मिल ही नहीं सकता। और भी हुंडा और नहीं पंचम काल में कुछ भी अच्छा नहीं मिल सकता। जब ऐसा वर्णन आ रहा था, संघ में चर्चा चल रही थी, तो एक महाराज जी कहते हैं, आचार्य भगवान ये लाइन ठीक नहीं लिखी है। हम्म? ये लाइन जो पंक्ति लिखी है शास्त्रों में ठीक नहीं है कि हुंडा और सर्पणी पंचम काल में कुछ भी अच्छा नहीं मिलता। बोले क्यों, क्या गलत लिखा है? बोले नहीं ठीक नहीं लिखी। बोले बिल्कुल ठीक नहीं, नहीं। बोले नहीं, पंचम काल में हुंडा और सरणी पंचम काल में भी कभी कभी अच्छा मिल जाता है। बोले कैसे? बोले हमें आप मिल गए। हाँ, चलते फिरते वर्धमान मिल गए, चलते फिरते तीर्थंकर मिल गए, तो हम कैसे एकांत से मान लें कि हुंडा और सर्पणी पंचम काल में कुछ भी अच्छा नहीं मिलता। जब आचार्य भगवान ने सुना तो आचार्य भगवान कहते हैं, बड़ा अच्छा उदाहरण दिया, बोले कभी कभी कबाड़े की दुकान में अच्छी वस्तु भी मिल जाती है। <laughs> है ना? ऐसा नहीं कि कबाड़ी की दुकान में हमेशा रिजेक्टेड माल ही मिलता है। कबाड़ी की दुकान में कभी-कभी अच्छी वस्तु भी, कीमती वस्तु भी मिल जाती है। बस ऐसे ही अपन सब उस कबाड़ी की दुकान में थे, एक अच्छी वस्तु आपके भाग्य से मिल गई है, वैसे तो मिलती नहीं है। देखो आचार्य भगवान की तुलना देखो, आचार्य भगवान की सोच देखिए। हाँ, अपना तो पुण्य है। चलो आपसे एक चीज पूछते हैं, अब अपन आचार्य श्री के पुण्य की तुलना करते हैं और अपने पुण्य की तुलना करते हैं। कौन ज्यादा पुण्यशाली? हाँ, आचार्य से आचार्य से ज्यादा पुण्यशाली कि अपन ज्यादा पुण्यशाली? कौन ज्यादा पुण्यशाली? चलो बताओ। हम्म? हम ज्यादा पुण्यशाली? बोलते कुछ नहीं लग रहा ऐसा। अरे आचार्य से ज्यादा पुण्यशाली? हाँ कि नहीं है? नहीं, आचार्य श्री से ज्यादा पुण्यशाली अपन सभी लोग हैं। आचार्य भगवान को अपने गुरुदेव का सानिध्य कितने समय मिला? पांच वर्ष। कहने के लिए पांच वर्ष देखा जाए तो नेट जो सानिध्य मिला वो तो बहुत कम मिला, अल्प मिला। अड़सठ में दीक्षा हुई, हम्म? सेवेंटी थ्री में आचार्य ज्ञान सागर महाराज जी की लिखना समाधि हो गई। पर अंत के दो वर्ष तो आचार्य भगवान का पूरा समय जो है सेवा में ही बीत गया। यानी गुरु से जो पाया जा सकता है, गुरु से जो शिक्षा ग्रहण की जा सकती है, गुरु से जो सीखा जा सकता है, गुरु से जो ज्ञान लिया जा सकता है, वह ज्ञान भी नहीं मिला आचार्य भगवान को। देखा जाए तो नेट तीन साल के आसपास ही मिला, लेकिन अपन ज्यादा पुण्यशाली है ना। इस दुनिया को पचपन साल से अधिक वर्ष आचार्य भगवान की सन्निधि में मिल गए। उनको अपने गुरुदेव वृद्धावस्था में मिले। जब उनके गुरुदेव वृद्ध थे तब मिले। हम सबको गुरुदेव कब मिले? युवावस्था में, जब साधना के चरम में थे, उत्कर्ष में थे, उस समय मिले। तो इन मामलों में तो अपन ज्यादा पुण्यशाली है ना, पुण्यशाली कि नहीं है? एक प्रसंग है, चलो आज आचार्य श्री के संस्मरण सुना देते हैं। गर्मी का समय था, ज्यादा भीड़ उस समय थी नहीं शायद। ये तो अभी पपोरा जी की बात है। अभी गर्मी के समय में जब पपोरा जी में थे तो एक ब्रह्मचारी जी आचार्य भगवान के पास बैठे थे।
वो आचार्य भगवान से कह रहे थे, आचार्य श्री एक प्रश्न पूछना चाहते हैं। क्या प्रश्न? आपको अपने गुरुदेव का सानिध्य तो अड़सठ से तिहत्तर तक मिला, लगभग पांच वर्ष का सानिध्य मिला, और जो सानिध्य मिला उस समय उनकी अवस्था वृद्धावस्था थी, वो ज्यादा आपको शिक्षण दे नहीं पाए, ज्यादा सिखा नहीं पाए। इतना कम समय उनके सन्निधि में आप रहे, लेकिन इतने कम समय में आपको सिद्धांत का सारा ज्ञान हो गया, व्याकरण का ज्ञान हो गया, न्याय का ज्ञान हो गया, अध्यात्म का ज्ञान हो गया, सारी जिनवाणी आपने सीख ली। ये कैसे संभव होगा कि इतने अल्प समय में कोई गुरु अपने शिष्य को इतना सारा ज्ञान दे दे, अथवा कोई शिष्य इतने अल्प काल में इतना सारा ज्ञान अर्जन कर ले? बोले हम लोगों को तो आपके चरण सानिध्य में रहते हुए दसों बीसों वर्ष बीत चुके हैं, पच्चीस तीस वर्ष हो चुके हैं, लेकिन हम लोग इतने तीस वर्ष में जो नहीं सीख पाए, आपने इतने कम समय पांच साल के कम पीरियड में सीख लिया। तो आचार्य भगवान ने कहा पांच साल कहाँ मिले? बोले हमें, बोले अड़सठ से तिहत्तर। बोले पांच वर्ष तो मिले ही नहीं। बोले शुरुआत का जो प्रथम वर्ष था, जब हम ब्रह्मचारी अवस्था में आए थे, उस समय तो हमें हिंदी आती नहीं थी, हाँ, न संस्कृत आती थी न हिंदी आती थी। यदि ज्ञान प्राप्त करना है, शिक्षा ग्रहण करना है, तो एटलीस्ट मीडियम तो होना चाहिए कि नहीं, भाषा का माध्यम। क्योंकि बिना भाषा के, बिना लैंग्वेज के, बिना मीडियम के कोई भी व्यक्ति अपने भावों को प्रदर्शित कैसे कर पाएगा, उसके अर्थ तक हम कैसे प्रवेश कर पाएंगे, संभव ही नहीं। तो बोले शुरुआत में तो हमें हिंदी नहीं आती, संस्कृत नहीं आती थी, हमें आती थी कन्नड़। और आचार्य दादा गुरु ज्ञान सागर महाराज जी को आती थी? वो नहीं, हिंदी नहीं, वो मारवाड़ी में बोलते थे। <laughs> प्योर हिंदी भी नहीं, मारवाड़ी मिश्रित हिंदी थी, और प्योर संस्कृत, एकदम संस्कृत व्याकरण वाली संस्कृत, क्लिष्ट संस्कृत, सामान्य संस्कृत भी नहीं, अच्छी उच्च जो विद्वत्ता वाली संस्कृत होती है ना, साहित्यिक भाषा का प्रयोग ज्यादा करते थे। तो वे तो पढ़ाते थे, लेकिन हमें कुछ समझ में नहीं आता था। समझने के लिए, के लिए भाषा तो, तो बोले शुरू के तो लगभग एक दो साल तो भाषा सीखने में निकल गए।
सिर्फ हम हाथ जोड़ करके बैठे रहते थे, सुनते रहते थे, गुरुदेव कुछ कह रहे हैं श्रद्धा से सुनते रहते थे बस। बोले शुरू के दो, एक दो साल उसमें निकल गए और अंत के डेढ़ दो वर्ष उस समय अध्ययन अध्यापन भी बंद हो चुका था, क्योंकि बीमारी उन्हें हो गई थी, साइटिका का रोग था और बड़ी वेदना होती थी शरीर में, पैरों में बड़ी वेदना होती थी, बैठ नहीं पाते थे और गर्मी का समय आहार हो नहीं पाते थे, शरीर साथ नहीं दे रहा था। तो ऐसी प्रतिकूल परिस्थिति में जब स्वयं का शरीर ही साथ नहीं दे रहा था तो वो शिक्षण भी नहीं, ज़्यादा नहीं दे पाते थे, पढ़ा भी नहीं पाते थे। तो बोले शुरू के एक डेढ़ वर्ष इसमें निकल गए, बाहर के डेढ़ वर्ष उसमें निकल गए, तो पांच में से तीन तो वैसे ही चले गए, तो बच्चे दो साल। तो वहां वो ब्रह्मचारी बोले हाँ हमने तो सोचा ही नहीं, बोले दो साल में आपको इतना ज्ञान प्राप्त हो गया। तो जब आचार्य भगवान कहते हैं, बोले आज हम आपको एक रहस्य की बात बताते हैं, बड़े ध्यान से सुनना। बोले दो साल तो बहुत ज्यादा समय होता है, बोले दो वर्ष तो उस ज्ञान को प्राप्त करने में बहुत ज्यादा समय होता है। यदि कोई शिष्य सही तरीके से ज्ञान अर्जन करे, पूर्ण श्रद्धा समर्पण से ज्ञान अर्जन करे, तो एक साल में भी उतना ज्ञान प्राप्त कर सकता है। ब्रह्मचारी जी पूछते हैं, बोले सही तरीके से श्रद्धा समर्पण से, इसका अर्थ समझ में नहीं आया, इसका अर्थ मतलब क्या निकाले हम? बोले इसका अर्थ ये है, जब उन गुरु और उन शिष्य के बीच में तीसरा कोई भी व्यक्ति ना आए। अभी ध्यान से सुनना, तीसरा कोई भी व्यक्ति ना आए, यहां तक कि गुरु और शिष्य के बीच में भगवान भी ना आए, इतने दोनों लीन हो जाए, यानी शिष्य का समर्पण इतना हो जाए कि शिष्य को गुरु के अलावा, गुरु की शिक्षा के अलावा भगवान भी नजर ना आए, इतना वो डूब जाए, तो वह एक साल में भी वो ज्ञान अर्जन, पूरा का पूरा ज्ञान अर्जन कर सकता है, जिसे अर्जन करने में हमें दो ढाई साल लग गए। देखो ऐसी महानता आचार्य भगवान की, यानी कि भगवान भी अतिशयोक्ति तो नहीं हो गई? बोले गुरु और शिष्य के संबंधों में अपन समझते हैं कि कोई संसारी व्यक्ति बाधा पैदा करता हो, कोई दूसरी बात जो है वो बाधा पैदा कर सकती है, लेकिन भगवान बीच में नहीं आए। कुछ समझ में आ रही बात? कुछ ज्यादा तो नहीं बोल गए? ऐसा तो नहीं अपन भगवान की अभिनय कर रहे हैं? नहीं, भगवान की अभिनय नहीं। जब जहां जो उद्देश्य है, लक्ष्य जिसे नजर आता है। जब अर्जुन से पूछा गया, द्रोणाचार्य ने पूछा, हे अर्जुन तुम्हें क्या नजर आ रहा है? हम्म, क्या नजर आ रहा है? निशाना साधना है। बोले क्या नजर आ रहा है? बरगद का वृक्ष था, हजारों से ज्यादा उसमें पत्तियां थी, सैकड़ों टहनियां थी, शाखाएं थी, उपशाखाएं थी, पक्षी बैठे हुए थे, फल थे, फूल थे, सब कुछ था। जब अन्य पांडवों से कौरव से पूछा गया तो सबने कहा कि पत्तियां नजर आ रही हैं, शाखाएं हैं, वृक्ष है, फल है, फूल है, और जिस पे निशाना साधना है वो नजर आ रहा है। लेकिन अर्जुन ने क्या कहा था? मुझे तो कुछ नजर नहीं आ रहा है, मुझे तो सिर्फ वो बिंदी नजर आ रही है, छोटा सा पॉइंट नजर आ रहा है। यानी जहां लक्ष्य को पाने की बात है, लक्ष्य को प्राप्त करने की बात है, जो व्यक्ति साधना कर रहा है, साधना करने वाले व्यक्ति को सिर्फ अपने साध्य के अलावा सारी बातें गौण हो जाएं, तब कहीं जाकर के वो लक्ष्य की प्राप्ति होती है। ऐसे ही आचार्य भगवान ने कहा, जब ज्ञान अर्जन की बात है तो ज्ञान अर्जन में अन्य सारे कार्य गौण हो जाना चाहिए। जब हमारे भीतर गुरु को लेकर इतना समर्पण पैदा हो जाए, इतनी विनय की भावना पैदा हो जाए कि गुरु के अलावा कोई तीसरा आए ही ना, यहाँ तक कि जो शास्त्र पढ़ा रहे हैं उस शास्त्र को छोड़ करके अन्य शास्त्र भी बाधक हो जाएगा और प्रभु भी बाधक हो जाएंगे। यानी सिर्फ लक्ष्य ही चौबीसों घंटे नजर आए तो समझना वह शिष्य अल्पकाल में भी वह प्राप्त कर जाएगा जिसे प्राप्त करने के लिए कई वर्ष लगते हैं। ऐसी विनय की भावना, ऐसी श्रद्धा समर्पण की भावना जब गुरु के प्रति जागृत होती है तब कहीं जाकर के यह लाभ होता है। समझ रहे हो कि नहीं? हम्म? क्या समझ में आ रहा है? आप लोगों का समर्पण, अपना समर्पण कैसा है? अपन तो छोटी-छोटी बातों में डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, नहीं हो जाते? छोटे-छोटे निमित्त को पाकर के मन इधर उधर भागने लगता है। छोटी-छोटी प्रतिकूलताएं मिलती हैं तो शिकायत करने लगते हैं, करने लगते हैं कि नहीं? अरे कैसे होगा, हमें बहुत सारे बहाने नजर आने लगते हैं, आ जाते हैं कि नहीं? चाहे पंचकल्याण करना है, इतनी सारी कठिनाई है, अब कैसे होगा, क्यों, कब होगा, कौन करेगा, हमारे पास तो सामर्थ्य नहीं है, लोग नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, कहने लगते कि नहीं अपन? कुछ भी कार्य करना हो, तो सबकी वृत्ति कमजोरी को देखने की होती है। प्राय लोग क्या धोखते हैं, शिकायत कह, कहते हैं और बहाने ढूंढने लगते हैं, एक्सक्यूजेस को तलाश करने लगते हैं कि देखो हमारे पास ये बहाना है, ये कठिनाई है, लक्ष्य को पाने में ये बाधक तत्व मौजूद है, इतनी परेशानी है, हम कैसे कर पाएंगे। यदि जब जब हमें ऐसी बाधाएं नजर आने लगे, परेशानियां नजर आने लगे, प्रतिकूलताएं नजर आने लगे, तो समझना हमारा समर्पण अभी बहुत कमजोर है। लेकिन धन्य है आचार्य भगवान का समर्पण। जब आचार्य भगवान से पूछा गया, आचार्य भगवान आपको डर नहीं लगा? कहाँ तो आप 20 साल के और कहाँ आपके गुरु लगभग 75 को छू रहे, कहाँ आप युवा, कहाँ वो वृद्ध, कहाँ आपका जोश, कहाँ आपकी शक्ति, और वहाँ सारी सारी अनसर्टनिटी। एक वृद्ध गुरु मान लीजिए ज्ञान ज्ञानी भी है, विद्वान भी है, क्षमतावान भी है, लेकिन शरीर तो शरीर होता है, उम्र तो उम्र होती है। आपके मन में ये कभी आशंका पैदा नहीं हुई कि भविष्य आपका कैसे होगा? गुरु कब तक आपका साथ देंगे, कब तक आपको शिक्षण कराएंगे, कब तक आपको सिखलाएंगे? और उस समय जब कोई नहीं रहता था, हम्म? जब कोई युवा साधक नहीं रहता था, कोई युवा मुनि महाराज नहीं रहते थे, सारे जितने भी साधक रहते थे, साधु रहते थे, आचार्य रहते थे, वृद्ध रहते थे। जब जिन्होंने अपना पूरा जीवन बिता चुके हैं, जब वो निवृत्त हो जाते हैं अपनी सेवाओं से, सारी जिम्मेदारियों से मुक्त हो जाते हैं, तब कहीं जाकर के उनके मन में विचार कौन होता है कि अब दीक्षा ले लेना चाहिए, आत्मकल्याण कर लेना चाहिए। और आपकी इतनी लंबी चौड़ी आयु, पूरा इतना लंबा जीवन, इतनी शक्ति, इतना जोश, भविष्य कैसा होगा, कभी अंधकार नजर नहीं आया?
इस कार्यक्रम के प्रसारण पुण्यार्जक हैं श्री आर पी जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पुत्र भरत जैन, श्रीमती सौम्या एवं पारस जैन।